नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। पेगासस जासूसी कांड में supreme court ने केंद्र को भेजा नोटिस, 10 दिन के अंदर मांगा जवाब। अफ़-, अफ़ग़ानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद हालात भयावह, अमेरिका की भी हो रही है आलोचना। modi के new india का मकसद भारत को भूत के अंधेरे में ले जाना, ऐसा कहना है sitaram yechury का। किसान आंदोलन के 9 महीने पूरे होने पर 26 अगस्त को किसानों का राष्ट्रीय सम्मेलन। कोरोना अपडेट में देश में एक्टिव मामले घटकर एक दशमलव एक पाँच फीसदी हुए। supreme court ने मंगलवार को pegasus स्नूपिंग मामले में अदालत की निगरानी में स्वतंत्र जांच के लिए जनहित याचिकाओं पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। वहीं केंद्र सरकार का बार-बार यह कहना था कि सुरक्षा उद्देश्यों के लिए फोन को इंटरसेप्ट करने के लिए किसी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया गया है, इसका सार्वजनिक तौर पर खुलासा नहीं किया जा सकता। भारत के प्रधान न्यायाधीश एन वी रमन्ना की अध्यक्षता वाली 3 सदस्यीय पीठ ने कहा कि वह मामले की सभी पहलुओं को देखने के लिए विशेषज्ञों की समिति बनाने के केंद्र के प्रस्ताव की जांच करेगी। शीर्ष अदालत ने केंद्र सरकार को 10 दिनों में याचिकाओं पर जवाब देने के लिए कहा है। शीर्ष अदालत ने अब 2 सप्ताह बाद इस मामले पर सुनवाई करेगी। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने तर्क दिया कि सुरक्षा और सैन्य एजेंसियों द्वारा राष्ट्र विरोधी और आतंकवादी गतिविधियों की जांच के लिए कई तरह के सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने कहा, कोई भी सरकार यह सार्वजनिक नहीं करेगी कि वह किस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रही है, ताकि आतंकी नेटवर्क अपने सिस्टम को मॉडिफाई कर सकें और ट्रैकिंग से बच सकें। मेहता ने कहा कि केंद्र सरकार निगरानी के बारे में सभी तथ्यों का एक विशेषज्ञ तकनीकी समिति के सामने रखने के लिए तैयार है, जो अदालत को एक रिपोर्ट दे सकती है। शीर्ष अदालत के उस सवाल पर कि क्या केंद्र एक विस्तृत हलफनामा दायर करने के लिए तैयार है, मेहता ने कहा कि सोमवार को दायर 2 पृष्ठ का हलफ-, हलफनामा याचिकाकर्ता एन राम और अन्य द्वारा उठाई गई चिंताओं का पर्याप्त रूप से जवाब देती है। तुषार मेहता ने कहा कि वह यह नहीं कह रहे कि सरकार के समक्ष खुलासा नहीं करेगा, लेकिन वह सार्वजनिक रूप से इसका खुलासा नहीं कर सकते। याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल और अन्य ने कहा, हम नहीं चाहते कि सरकार राज्य की सुरक्षा के बारे में कोई जानकारी दे। अगर pegasus को एक तकनीकी के रूप में इस्तेमाल किया गया है तो उन्हें जवाब देना होगा। पीठ ने कहा कि हम चर्चा करेंगे कि क्या करने की जरूरत है। हम गौर करेंगे कि अगर विशेषज्ञों की समिति या कोई अन्य समिति बनाने की जरूरत है। आपको बता दें कि supreme court वकील एम एल शर्मा, माकपा सांसद जॉन, जॉन ब्रिटास, पत्रकार एन राम, पूर्व आईआईएम प्रोफेसर जगदीप चक्कर, नरेंद्र मिश्रा, परंजय गुहा ठाकुरता, रुपेश कुमार सिंह, एस एन एम आब्दी और एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया सहित अन्य याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है।
वहीं हमारी दूसरी खबर आज अफ़ग़ानिस्तान से। अफ़ग़ानिस्तान से अमेरिका सेना के निकलने के बाद सत्ता ध्वस्त होने और तालिबान द्वारा पूरे देश पर कब्जा हो जाने के बाद से हालात भयावह बने हुए हैं। मीडिया पर चल रही वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे नागरिक एयरपोर्ट से प्लेन में जाने के लिए बेताब हो रहे हैं, जिसकी वजह से अब तक पाँच लोगों की जान भी चली गई है। तालिबान के कब्जे के बाद अफ़ग़ानिस्तान की महिलाओं और बच्चों के अधिकारों के बारे में भी चिंता जताई जा रही है। मीडिया खबरों के मुताबिक अफ़ग़ानिस्तान की महिलाओं का कहना है कि जो उन्होंने पिछले 20 साल में सीखा, समझा, सजोया था, उन्हें वो सब अब छोड़ना पड़ेगा। सोशल मीडिया पर वायरल अफ़ग़ानिस्तान निदेशक सहारा करीम के खत में भी उन्होंने उस दहशत का ज़िक्र किया है जो अफ़ग़ानिस्तान में तालिबान के राज के बाद होने वाली है। इसी बीच अमेरिका की भी चौतरफा आलोचना हो रही है। कहा जा रहा है कि तालिबान को खड़ा करने वाला ही अमेरिका ही था और यह भी है कि अमेरिका ने अफ़ग़ानिस्तान से सेना हटाने में जल्दबाजी की है। इसी बीच अफ़ग़ानिस्तान के अफगान सेंट्रल बैंक के निदेशक ने विदेश छोड़ दिया है और राष्ट्रपति ashraf ghani पर भी इस हालात का आरोप लगाया गया है। इसके अलावा फेसबुक ने ऐलान किया कि वह तालिबान या उससे संबंधित किसी भी कंटेंट को अपनी साइट पर नहीं चलने देगा। काफ़ी समय तक तालिबान ने अपने संदेश फैलाने के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया है। साथ ही अफ़ग़ानिस्तान में भारतीय दूतावास बंद होने के बाद वहाँ से 140 भारतीय देश वापस लौट रहे हैं। शैलेंद्र सेली स्मृति व्याख्यान 2021 के समापन व्याख्यान में sitaram yechury ने कहा कि modi के new india का मकसद आज़ादी के बाद भविष्य के उजाले की तलाश में लगे भारत को भूतकाल के अंधेरे में ले जाना है। आज की सबसे बड़ी चुनौती यह है कि संवैधानिक व्यवस्था को ध्वस्त करने की आरएसएस और भाजपा की साजिशों से देश को किस तरह बचाया जाए। उन्होंने याद दिलाया कि स्वतंत्रता संग्राम के सार के रूप में देश को आगे ले जाने का एक नज़रिया भी सामने आया था। धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक संघीय गणराज्य बनाकर उसे आत्मनिर्भर बनाने की आम राय निकलकर सामने आई थी। अंग्रेज़ों की गुलामी के दिनों और थोपे गए विभाजन के दौरान जिन विभीषिकाओं की पीड़ा से इस देश को गुजरना पड़ा था, उनका समाधान भारत के संविधान में किया गया था। पिछले सात सालों में भाजपा आरएसएस उसी संविधान को ध्वस्त करने में लगी है। इसे और स्पष्ट करते हुए देश के वरिष्ठ वामपंथी नेता sitaram yechury ने कहा कि आज वह धारा सत्ता में जाकर बैठ गई है, जिसे स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारत की जनता ने पूरी तरह ठुकरा दिया था। यह भारत की जनता ही थी जिसने तय किया था कि वह धर्म के आधार पर हिंदू राष्ट्र बनाने के बजाय एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाएगी। modi के सात वर्षों के राज में इस सही समझ को उलट कर आज़ादी की लड़ाई की उपलब्धियों को ध्वस्त किया जा रहा है। सीपीआईएम महासचिव येचुरी ने कहा कि आज़ाद भारत ने आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की बुनियाद जिस सार्वजनिक क्षेत्र का निर्माण करके रखी थी, पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने जिन्हें भारत के आधुनिक तीर्थ स्थल बताया था, modi सरकार उनके निजीकरण और खात्मे में लगी हुई है। यह निजीकरण नहीं है, यह भारत की जनता की संपत्ति की लूट है। ऐसा करके सिर्फ़ आत्मनिर्भरता ही नहीं, देश की संप्रभुता को भी खतरे में डाला जा रहा है। महामारी के दौरान जनता को इलाज और राहत पहुँचाने में नाकाम रही modi सरकार वैक्सीन के मामले में supreme court के निर्देश को भी नहीं मान रही है। हमारी चौथी खबर दिल्ली से।
दिल्ली की सीमाओं पर 26 नवंबर 2020 से चल रहे किसान के, किसानों के ऐतिहासिक आंदोलन को 26 अगस्त को 9 महीने पूरे हो जाएँगे। modi सरकार द्वारा लाए गए तीन कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों ने इन दो दिनों में कड़ी सर्दी, बरसात, तपती गर्मी के बीच भी अपना आंदोलन जारी रखा और एक तरह से दुनिया के सबसे लंबे समय तक चलने वाले आंदोलनों में से एक हो गया। नौ महीने पूरे होने पर किसानों ने ऐलान किया है कि 26 अगस्त को संयुक्त किसान मोर्चा ने एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया है। इसे अखिल भारतीय सम्मेलन में सैकड़ों किसान संगठनों के प्रतिनिधियों की भागीदारी होगी, जो स्थानीय, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर चल रहे विरोध प्रदर्शनों का हिस्सा रहे हैं। इस बीच किसानों का समर्थन देश में ही नहीं, बल्कि दुनिया भर में भी बढ़ रहा है। इसका ताज़ा उदाहरण संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर देश भर के किसान आंदोलन ने भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के किसान मजदूर आज़ाद संग्राम दिवस के रूप में मनाया। इस दिन किसानों और उसके श्रमिकों द्वारा विभिन्न तरीकों से तिरंगा यात्रा भी निकाली गई। यह सिर्फ़ दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे आंदोलन स्थल पर ही नहीं, बल्कि देशव्यापी स्तर पर हुआ। इन दो दिनों में किसानों ने सरकार से 11 दौर की बातचीत की है, मगर उसे भी अब करीब छह महीने बीत चुके हैं और अब तक इस सरकार ने इसका कोई हल नहीं निकाला है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 17 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज सात दिन बाद कोरोना के तीस हज़ार से कम यानी पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा 24 घंटों में चार सौ सैंतीस मरीजों की मौत भी हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित छत्तीस हज़ार आठ सौ तीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में बारह हज़ार एक सौ एक मामलों की कमी आई है। देश भर में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ बाईस लाख पचास हज़ार छह सौ उन्यासी हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख बत्तीस हज़ार उन्यासी लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानबे दशमलव पाँच एक फ़ीसदी यानी तीन करोड़ चौदह लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ चौवन मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव एक पाँच फ़ीसदी यानी तीन लाख उनहत्तर हज़ार आठ सौ छियालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक पचपन करोड़ सैंतालीस लाख तीस हज़ार छह सौ नौ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से अट्ठासी लाख तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में ही दी गई है। ये थे न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप के आज के अपडेट्स। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं न्यूज़ क्लिक की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। साथ ही साथ देखिए हमारी हिंदी वेबसाइट www.hindi.newsclick.in। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।